जोहार Jharkhand, welcome to TDA learning. मैं आपका दोस्त प्रदीप। 7th jpsc का सीरीज चल रहा है अपना जीएस पेपर 2 के लिए। क्विक रिवीजन सीरीज है, उसमें आज हम देखने वाले हैं झारखंड के आंदोलन के अंतर्गत झारखंड के आदिवासी, उसके अंदर हो जनजाति। इसके पहले का जो वीडियो है शासन व्यवस्था का सारा वीडियो मैंने बना रखा है, एकदम क्विक रिवीजन है, फैक्चुअल डेटा बनाया हुआ है, बहुत जल्द क्वेश्चंस भी लाने वाला हूँ। सारे वीडियो के लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, एक बार वीडियो देख लीजिए, पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आज जो हम देखने वाले हैं वो है अपना हो जनजाति। हो जनजाति के बारे में बात करें तो हो जनजाति जो है वो झारखंड की चौथी सबसे बड़ी जनजाति है। इससे बड़ी जो तीन जनजाति है, संथाल, उरांव और मुंडा जनजाति है, उसके बाद हो जनजाति आता है। ठीक है, तो ये चौथी सबसे बड़ी जनजाति है। इनका जो भाषा है वो हो भाषा, जैसे कि मुंडा लोगों का मुंडरी होता है, उसी तरह संथाल लोगों का संथाली है, उसी तरह हो जनजाति का हो भाषा है। ठीक है, इनका जो निवास स्थल है ये मेनली पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम के साथ ही साथ सरायकेला में निवास करते हैं। ठीक है, अब देखिए इनका एक अखड़ा होता है। अखड़ा मतलब जैसे ये ऐसे जनरली तो जो हो जनजाति है ये नदी और झरनों के किनारे ही निवास करते थे ताकि जीवन यापन बहुत अच्छे तरीके से किया जा सके। तो इनका एक अखड़ा का मीनिंग ये होता है कि जैसे युवा गृह होता है, या आप पंचायत के टर्म में समझ लीजिए, पंचायत मतलब जहाँ पे लोग असेंबल होते हैं और वहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाता है, युवाओं को, युवतियों को प्रशिक्षण दिया जाता है, समाज कल्याण के बारे में बताया जाता है, संस्कृति के बारे में बताया जाता है, कल्चर वगैरह के बारे में बताया जाता है। तो ऐसे जगह को अखड़ा बोलते हैं। उस अखड़ा को जो होता है इनका, वो गाँव के बीच में होता है और इस अखड़ा को एटे तुरतुर बोलते हैं। ये ध्यान रखिएगा, टर्म सभी पूछता आपके एग्जाम में, फैक्चुअल डेटा है। एटे तुरतुर बोलते हैं। ये क्या होता है, ये अखड़ा का नाम है हो जनजाति का। ठीक है, then आता है पीर। पीर क्या होता है कि जैसे अंतरग्रामीय शासन व्यवस्था को कंट्रोल करने के लिए, जैसे हर एक गांव में एक मांझी मुंडा महतो अपॉइंट किया जाता है। किसी जनजाति में मांझी का कंसेप्ट है, किसी में मुंडा का है, किसी में महतो का है, जो एक काइंड ऑफ मुखिया होता है। तो एक गांव का होता है, बट 3-4 गांव, 5 गांव, 10 गांव, 20 गांव मिला दिया जाए तो अंतरग्राम पंचायत हो जाता है। तो उस अंतरग्राम पंचायत को कंट्रोल करने के लिए अलग लोगों को अपॉइंट किया जाता है। जैसे कहीं कहीं पढ़ा राजा का कंसेप्ट है, मानकी का कंसेप्ट है, अलग अलग चीज का कंसेप्ट है। ठीक है, तो 5 से 10 गांव मिला के एक पीर बनता है और हर एक पीर का एक एक मानकी होता है। ठीक है, हर एक पीर का एक एक मानकी होगा। ऐसा देखा गया है कि 26 पीर में सारे गांवों को डिवाइड किया गया है। ठीक है, अब जब इनके जीवन यापन पे आइएगा तो इनका जीवन यापन मेनली दो चीजों पे चलता है, एक तो कृषि पे, दूसरा मजदूरी पे। यानी ये डेली मजदूर, डेली वेज लेबर बोल सकते हैं आप, कि जहां मजदूरी मिलेगा वहां ये काम करेंगे, या तो कृषि का करके जीवन यापन करेंगे। तो जब कृषि पे आइएगा तो कृषि के लिए जिस भूमि का ये इस्तेमाल करते हैं उस भूमि को बाड़ी कहा जाता है। समझे बात को, जिस भूमि का इस्तेमाल करते हैं उस भूमि को बाड़ी कहा जाता है। और इनका जो कृषि भूमि होता है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक को दोन बोलते हैं और एक को टार बोलते हैं। ये ध्यान रखिएगा, कृषि भूमि दो पार्ट में होता है, एक भूमि को दोन बोलते हैं और दूसरे भूमि को टार बोलते हैं।
दोन वाले में जो खेती की जाती है धान की की जाती है, और टार भूमि में जो खेती की जाती है मक्का मड़ुआ की खेती की जाती है। उसका जब आप आइएगा तो आपको एक चीज और पॉइंट बता दूं यहाँ पे, जैसे हो, मुंडा तथा भूमिज, ये जो तीन जनजाति हैं इन तीनों को कोल जनजाति के नाम से भी जाना जाता है, ये याद रखिएगा। आगे आइए, जब विवाह की बात आती है तो इनमें बहुगोत्रीय विवाह का प्रचलन है। तो बहुगोत्रीय विवाह का मतलब क्या हो गया, अलग अलग गोत्र में, सेम गोत्र में नहीं होना चाहिए, अलग अलग गोत्र में आप विवाह कर सकते हैं। तो ये विवाह का जो प्रकार है वो कुछ इस प्रकार है, अंडी, दिकू, आना दे, राजी खुशी। ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ चुका है jpsc में कि अंडी विवाह प्रथा किस समुदाय से संबंधित है, तो ये हो जनजाति से संबंधित है अंडी विवाह प्रथा। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक दिया हुआ है, TDA test app को डाउनलोड कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ कमेंट हो आपका तो बताइए, कुछ कमेंट करते नहीं आप लोग कि हाँ क्या करना है, कैसे और इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है, आपको क्या डिमांड है, तो उसके अकॉर्डिंगली हम चलेंगे। Wish you all the best, good luck.